हेलोज एवरीवान आज हम बना रहे हैं बहुती जल्दी बनने वाली एक करी ये एक करी मैं बीगीनर के लिए बना री हूँ ये बनाने में बहुत आसान है खाने में उतना ही तेस्टी तो आज मैं अंडे का करी बनाने के लिए 7 अंडे लिया है मैंने 7 अंडे लिया है उसी तरह से मैंने 3 बड़े आलू इस तरह से क्यूब में काटके रखा है तो मैंने एक प्यास लिया इसको मैं ग्रेट कर रहे हूँ घ्रेट मनें या इक फैस ग्रेये कर लिया तो बहुत सरल तरीका से में बना, तो मुझे ग्रेट किया हुआ जो प्यास के उपर देना है, जिंजार गार्लिक पेस्ट, अंध्रक लसन का पेस्ट, मैंने यहाँ पे 2 टेबल सपून दिया है, अब में यहाँ पे तूंगी तर्मर पाओडर, हल्दी पाओडर, आँप टेबूल स्पुन दूंगी मैं, जो में हाफ टेबूल स्पुन कस्केसी चीनी पाओडर देरी हूँ, और मैं यहाँ पर चार सुम्म्यम्री मूबल करें। बनाने में, इस वाइट करके यहाँ पर मैं यहाँ तेल में दोंगीि, इलाइज, दालवान, दालचिनी और दो थेज़ पत्ते तो मैंने यहाँ पे कडाई गरम होने दिया था तो मैं तेल दिया मैंने 3 टेबुल स्पॉन दिया है तो तेल गरम हो गया तो मैं अंडे को फ्राई करूंगी फर्स्ट प्रोसेस है यह थोड़ा सा नमक और हल्दी दिया और मैं दो मिनिट के लिए इसको फ्राई कर दी हूं कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है तो मैं इसको निकाल दी हूं अब मैं उसी तेल में दे रही हूं छोटी एलाइस ल्वांग और छोटी सी डालचिनी आर तीन तेज पत्ते इसको थोड़ा सा भूद लूंगी तो अब मैं उसी में कटी हुई आलू दे रही हूं और थोड़ा सा नमक दिया जल्दी पकने में सहायता देता है और कलर भी अच्छा आता है इसको थोड़ा सा गोल्डेन ब्राउन करना है आलू को तीन छे चार मिनिट के लिए फ्राइ करना है ग्यास का फ्लेम मीडियम है बीच में इस तरह से ग्यास किया है तो मैं रही इसी में दे रही हूं मसाले जो मैंने तयार करके रखा था अब में दे रही हूं नमक स्वाद मिनट के लिए और पकाऊंगी मस्टे जास का फिलेम में लोग किया था यहां पर पांस ब्रेट हो गया है और मसाले भी अच्छे शी पक गया है तो मैं आप दे रही हूं यहां पर फ्राइड किया हुआ अंडे मैं यहां पर पानी दे रही हूं मैं गरेवी बनाना है तो अब मैं इस गरेवी को शुकासा है 3-4 मुनेट लगुए किया इसका ही इसका फिलेम हाई है यह देखिए यहां में फ्राइड की हो गया है तो और मुझे थोडना सुकाना है 2 मुनेट अब मैं याँ पे दे रही हूँ थोड़ा सा गरा मसला यह अंडे का करीब बहुत जल्दी बनकर तयार होता है और यह बीगिनर के लिए मैंने पहले ही बोला था इसी तरह से आप भी बनाना और अपना अनुवब मेरे किचेंड में कॉमेंस करके बताना अगर मेरा वीडियो आपको पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मेरा नेक्स्ट वीडियो के लिए